पॉर्टि का खिर्दा के द्वारा लगाये गए हैं तो अदेखे आप दीपक बैज जो है इस वक्रेस कॉंफेर्स ले रहे हैं और यह दीपक बैज आपको प्रेस कॉंफेर्स में दिख रहे होंगे रादी का खेडा रे जो गर्भी रारॉप लगाए है उस पर अभी दिपक जो है वो प्रतिक्रिया देंगे और दीपक पैसर आज एक खटना क्रम ये हुआ है सर रादिका खेडा ने प्रेस वान पेस्ट के का है कि सुसी रामन सुकला ने भारत जोड़ो यात्रा के दौरांजियो सराव आफर किया था लादिका खेडा क्या रोगों पर क्या खेए दो तीन चीजे उन्होंने कहा है कि मैं राब बगतु हूँ और पार्टी काने ले पे जोगटी तुई है मैंने AICC ने इसको परिक्षर जाज करने को कहा मैंने जाज किया और रिपूट मैंने AICC को बेज़ किया है रही कोग्रेस कारेले की सुरप्चा की बात कोग्रेस कारेले में आज भी आप देखेंगे चाई पर्डोन रूमों या फिर हमारा वार रूमों सभी जगा महिला करमचारिया आज भी काम कर रहे हैं और वो सुरप्चीत है कहीं कोई AICC इस्तिती नहीं है कोग्रेस कारेले मैं आज तक कभी इस तरह हुआ न कभी होगा हाँ दोनों के बीच में सुसिलानन सुकला जी और दोनों के बीच में यह अभी से नहीं बहुत लंबे समय से छोटी छोटी बातों को लेकर आपस में मंद में थी दोनों के पीछ में लेकिन उस दिन थोड़ी सी कि PC अरेजमेंट को लेकर अपना अधिकार को लेकर कि यह मेरा अधिकार छेतरे मुझे करना चाहिए थोड़ी सी बातों को लेकर बहस हुई ये सच्चा ही है और मैंने सभी रिपोर्ट AICC को मैंने बेश दिया है और लेकिन अपनी ब्यक्तिगत जगड़े को लेकर घर की विवाद को लेकर अगर कोई कहे कि मैं राम मंदिर पुजा करने जाते हैं आयोध्या जाते हैं ये तो द नहीं जा पा रहा हूं तो घर से पुजा कर रहे हैं तो इसको जोड़कर देखना मुझे नहीं लगता है कि ये सही है और बाकी चीज़ों पर मुझे अभी कुछ नहीं कहना है ये सब चुनाओं के ठीक पहले इस तरीकी का सब चीज़े होना फिर प्रेस कॉन्फरेंस करना प्रभु सिर्राम नियाए दिलाएंगे कि इस और इसारा कर रहा है चिद्या पूछ लेक्ते हैं कि उनके आरोपों से क्या ऐसा लग रहे हैं कि वार्टी जन्फा पार्टी में शामित हुए देखिए तो उनका व्यत्तिकत निर्णे है सामेल होना नहीं होना इस पर मुझे क लेकिन अगर जो गलत है तो इस पर पार्टी कारवई करेगी पार्टी हमने रिपोट बेज दिया है कि इस तरह से आप से लेकर घुबेश बगेल जी सचीन पाइलेट जी प्रियंका गांधी जी राहुल गांधी मल्ली कार्टिन खड़के सब्वे सवाल कारी इसको कैसे दे जाएं कोई दिक्कत ने आरफ लगाना है लगाने चाहिए कि अब इस पे मुझे पूछने के लिए तो सरी ये कह रहा है कि सुसील आना सुखला ने जो है उसके साथ दुरुवागार किया है सराफ पर रूस्तिंगी बात कहेगी तो सर अब क्या जो जिन पर आरोप लग रहे कि नहीं रहेंगे क्या कोई करवाई करती है किसके उपर करती है तो उसकी कोन है क्या है पार्टी ने लेगी इसका अब इस्तिफा देने के लिए तो उनका वेक्तिकत देड़ा है अब दोलों के बीच में क्या बात हुआ आप इसको मैं तो कहने ही पाऊंगे अब देखेंगे अब देखेंगे अब देखेंगे हम लोगोंने चार्ट रिफोट बना कि इससी चिट बेच जिया है आगे जो भी पार्टी करने रहे होगा देखेंगे इसको नौटी करने देखेंगे जो इसको इससे जब दोलों के तो यहार को अब शुरू होगे आगे जो जाओंगे कॉंग्रेस पार्टी के प्रदेश अध्यक्ष दीपक बैच को जिनका ये कहना है कि वो गुस्से में है वो यहाँ पर राधिका खिड़ा का शिक्र कर रहे थी राधिका खिड़ा गुस्से में है और ऐसे अरोप लगाना गुस्से में स्वभाविक है अलbagai उनके जो आरोप हैं उस पर जिन पर आरोप लगें उन पर भी पार्टी आगे निरने लेगी उस पर क्या action लिया जाता है क्या कारवाई की जाती है जांच में क्या कुछ तथे सामने आएंगे उसके आधार पर निरने पार्टी लेगी आला कि कई गंभी जो आरोप चाहे वो शराब ओफर करने का हो या फिर कमरे में बंद करने का हो ये सभी बातें जो इस पर कि दीपक बैज अभी कुछ भी बोलने से बच रहे हैं उनका कहना है कि इन विश्यों पर मैं अभी कुछ भी नहीं बोलूँगा और पार्टी इस संब के अलावा किसी की चलती नहीं तो दीपक बैज जी ने भी वो महीला से पूछ लिया शराब पीती हो थोड़ी पीती हो ज्यादा पीती हो कितनी पीती हो और उस महीला को राजी भवन में कमरे में बंद करके भद्दी गालियां दी गई वो महीला का कितना सम्मान है वो महीला को कितना सम्मान देते हैं आदर देते हैं राजनीती में उपर करना चाहते हैं महीला अरक्षन की बात करते हैं यह महालक्ष में योजना की बात करते हैं और अपने रास्टी प्रवक्ता को कमरे में बंद करके शराब और भद्दी गाल उन्होंने भुपेश बगेल की सारे पर भी ये पूरा काम होने का आरूप लगाया बड़ा आरूप है एक तरीके से मैंने कहा कि वंश्वाद और तानाशाई 36 गड़ में माननी भुपेश बगेल जी की तानाशाई कॉंग्रेस में चल रही है और उसकी वज़ा से ही वो राज्य का चुनाव हारे और लोग सबागी 11 की 11 सीटे बारती जनता पार्टी को मुझे ऐसा लगता है कि अपनी गलतियों के आधार पर जनता से दूर होते चले जा रहे हैं और शिवम प्रताब हमारे सयोगी दिली से इसपक्स फोन लाइन पार जुड़ गया है शिवम राधिका खिड़ा की प्रेस कॉंफरेंस के बाद से कॉंग्रेस पार्टी की क्या अभी तक प्रतिक्रिया आ रही है किंद्रे नितरत्व क्या इसके बारे में कुछ बोलने को तयार है चुकि 36 गर्ट प्रतिश अधिक्षा कहना है कि पार्टी निरने लेगी पार्टी जाच के बार जो फैस्ता लेगी उसे हम बताएंगे मीडिया के बारे में हो गुस्से में इसलिए वो कुछ भी बोल रही है आज कासी टाइम भी चुका है लवक 5-6 दिन हो गई ये पूरा प्रिकर हुए लेकिन कॉंग्रेस पार्टी ने इस पूरे मामले पे चुप्पी साथ रखिये जैसा कि आपने बताया कि कॉंग्रेस के जो स्टेट प्रेसिडेंट है उनका कहना है कि उन्होंने अपनी जानकारी या इसी सी को ट्रांसफर कर दी है और अब वो आगे ही कारवाई करेंगी चुकि राधिका ने ओल्रेडी कॉंग्रेस पार्टी रेजाइन दे दिया है उन्होंने कोई बचाओ नहीं किया प्रदे सद्यत शराथ की बात पूछते हैं तमाम जो बड़े नेता हैं चाहिए वो प्रभारी सचिन पाइलट हो माह सचो प्रियंका गान नहीं हो बूपेश बगेल हो जैराम रमेश हो पवन खेडा हूं उन सब तक उन्होंने सिकायत की लेकिन जो आरोपी है पूरे मामले में उनको शुख कोज नोटिस भी नहीं बिया गया यानि कि कराड़ बताओ नोटिस भी जारी नहीं किया गया उल्टा पार्टी नेताओं ने उन पर ही दबाओ मनाया कि आप चुपी सा दे रहे यहीं एक वज़े कि वो आज मीडिया के सामने आई उनका कहना है कि लगातार 6-7 दिन तक इंतजार करें शायद पार्टी उन पर कोई कारवाई करें लेकिन उन पर कोई भी कारवाई नहीं कि प्रियंका गांदी से लेकर पार्टी की महिला सबा की अध्या चलका लांबा या कोई भी बड़ी महिला नेता हूँ उसने रादिका से उनका हाल चाल भी नहीं जाना अब उन्होंने आज पुलिस से भी गोहार लगाई है चुकि उनका कहना ही उस दिन उनकी तबियत भीय नहीं कर पाई अब वो च्छतेजगर पुलिस से गोहार लगा नहीं कि पूरे मामले में नयाए एक जाच हो और उन्हें नयाए दिया जाए और शिवम इस बारे में मुख्यमंतरी च्छतेजगर के पहले ही बोल चुके हैं कि रादिका खिड़ा के साथ जो भी अन्याए हु राती हैं तो पूरा नया है उनके साथ होगा च्छतेजगर प्रशासन और विर्कुल्क दीखें इस पूरे मामले में राक्त्ला केहना ही कि उहने उम्मीद है कि वहां की स्टेफ गर्वर्नमेंट इस पूरे मामले में जाच कराएगी और उन्हें नया दिया जाएगा अगे विचार करेंगी लेकिन वो इस लड़ाई को जारी रखेंगी ये बड़ी बात है कि उन्होंने पार्टी के तमाम जो बड़े स्थर के नेता हैं उन पर भी संगीन आरोप लगाए उन्होंने कहा कि किसी भी नेताओं ने उनकी बात नहीं सुनी यहां तक कि उन्होंने आरोप लगाया कि प्रियंका गांदी के लिए ढाल बनकर खड़ी हो जाती है और भूपेश बगील बिल्कुल मैं शिबम आपके बास फिर लोटूँगा हमारे सयोगी आकाश इस वक्त हमारे साथ जुड़ गए हैं आश राधिका खिड़ा की प्रेस कॉंफरेंस में कई गंबेर आरोप कॉंग्रेस पार्टी और उनके नेताओं पर लगाये गए के बाद कॉंग्रेस का भी जो रियक्शन है वो बड़ा नपा तुला बड़ा सधा आया कि अभी कुछ भी नहीं कह सकते हैं केंद्रे नित्रत्व निरनलेगा जी बिलकुर राधिका खेड़ा ने गंबीर आरोप लगाये कि उन्हें कमरे में बंद करीद दिया गया था भद्दी बद्दी गालिया दी गे थे इसके अलावा वो जब कमरे से निकली तो भागती रही चिलाती रही किसी ने उन्हें सुना नहीं राहूल गांधी प्रियंका गांधी खडगे जी का भी नाम लिया कि उन्होंने उन्हें जानकारी दी थी लेकिन किसी तरीके से जवाब नहीं आया प्रदेश अध्ध्यक्च दीपक बैज भी उनसे अनरगल बाते करते ले लेकिन जवाब नहीं दिया है वो नियाए के गुपता जी इन से सीधे बात करेंगे राधिका खेडा मामले में तमाम गंभीर आलोप लगाए गये हैं आला कमान पर आलोप लगाया है उनकी सुनवाई नहीं हुई उनसे चुप रहने के लिए कहा गया है उनकी बेज्जती की गई है किस तरीके से पूरे मामले को देख दिखे राधिका खेडा जी राष्ट्रि कोंधर पार्टी की राष्ट्रि प्रवक्ता रही है तो मुझे ऐसा लगता है कि एक महिला नेत्री के साथ इस प्रकार की घटना कॉंधर के तीन चार्ट चरित्रों को उजागर करती जो स्वयम राधिका जी कह रही है पहली बात की रादिका जी ने कहा कि मैं अयोद्या श्रीदाम राम के दर्शन करने गई थी जब से पार्टी में मेरे खिलाफ एक वातावरण चल रहा है क्या वो उनका कुसूर है मेरा मानना है कि जो जो राम की बात करते हैं, जो अयोद्या की बात करते हैं, उनके साथ, कॉंग्रेस पार्टी यही हाल करती है, सिर्फ यह नहीं हुआ, जब उनके साथ यह घटना घटी, तो उन्होंने का, मैं कोसल्य मा की धर्ती में हूं, और यहां मैलाओं के साथ पुरुस्वत्त वादी नेता उनको पैरो तले कुछल रहे हैं इसके बाद भी खड़के जी ने राहूल जी ने अपनी रास्ट्रिय प्रवक्ताक की तरफ कोई ध्यान नहीं दिया मेरा मानना इसे वन्षवाद और तानाशाई इस पस रूप से दिखती है वन्षवाद उपर राहूल जी जो कहेंगे वही खड़के जी कहेंगे वही जैराम रमेज जी कहेंगे वही पवन खेडा जी भी कहेंगे उसके बाद तानाशाई की अगर बात करू तो वो राज्यों म पार्टी के उनका यह कहना है कि यह वन्षवाद की राजनीती का परिणाम है कि सिर्फ एक परिवार को बचाने के लिए यह महिलाओं का अपमान हो रहा है कोई सुनवाई नहीं हो रही है जहां तक भारती अंता पार्टी का सवाल है पूरा समूचा भारत वर्स समझ गया है कि ये भारती जूटी पार्टी है और जूट की फैक्टरी है ये मैलाओं की क्या बात करेंगे इनको शर्माना जी ये बोलने से पहले आज पूरे भारत वर्स में यदि आप NCRB का डेटा उठा के देख लेंगे जिस प्रकास से प्रति दिन मैलाओं के खिलाफ अत्याचार हो रहा है बलतकार हो रहे है ऐसे वेक्टी मैलाओं की बात कर रहे है मैला सुरक्षा मैला सम्मान की बात कर रहे है आदिका खेडा क्या रही है ये तो कॉंग्रेस पार्टी में भी हो रहे है जो बाते आप क्या रहे है आप मुझे बोलने का इन्नों नों तो निबंद पढ़ लिया जूट का ये तो प्रपंजी लोग है ये इनकी तो चाल चरितर शेहरा सा पता है आपको और आप सुन लिजे मेरी बास पस जूट से समझ लिजे पहले कॉंग्रेस हमेशा से महिला सम्मान की बात कर रही है हमने अपने नयाय पत्र में भी इस तरी के लिए नयाय की बात की है और ये जो वंसबात की बात कर रहे है अगर मैं जैसा से सुरू करूँगा जैसा किता वड़ा क्रिकेटर है पूरे भारत वर्स को मालम है और आज किस प्रकार से किस पत पे बैटे उनकी क्या योगता तो वंसबात की ये बात ना करें तो भेतर होगा इनके आए एक बहुत लंबी फेरलिस्ट है राजनास सिंग के बेटे से लगी है दिमें बोलूँगा तो मुझे लगता है कि इनके बोलती बंद हो जाएगी स्रीमान जी के इस सामने बैटें बहुत दूसरी बात भारत वर्स में आखिल भारती कांग्रेस पार्टी ऐसी पा किस प्रकार का प्रेसर दिया गया है कि वी बीच चुनौव में इस प्रकार का व्क्ति पार्टी में उनके रिक्तिकत हालात मुझे नी बता मैं इस पर टिप्रिंग करना नहीं चाहता है मेरी बैन के प्रति पूरा सम्मान है और यदि मैं भी प्रवक्ता हूं पिछले आठ बरसे में आपको बताओं और मत्यपदेश का मेरी वबाग का उपाद्यश भी हूं यदि प्रवक्ता ही अपनी बात नहीं रख पाएगा ऐसा यदि कोई आरो प्रवक्ता लगा रहा तो मुझे लगता है कि वो बेसिकली प्रवक्ता है ही नहीं है हमारी बेहन के साथ हमारी पूरीस अनूब इती है लेकिन कि कौनसा रहे है अनू जा रही है अनू यह ज ला रही है हम को यह जो ढराने धमका ने की चल रही है मैं आपको भी बिलकुसstone बता दू कि यह चार जो जौं है उसको समाप्त हो जाएगी और यह जो तुगलग की फर्मान है जिस परकार से आज मोदी जी और अमिज चाह जो है पजात अंत्र को खतम करने में लगे हैं और जहां प्रैसर टेक्टिस से थो नट बोल टाइट करके इस परकार के वह एक्जामपल सेट करने का भी प्रयास कर रहे हैं और जिस परकार के निराधार आरोप लगा रहे हैं कांग्रेस पर्टी पर जन्रता बक्रू भी समझ रही है और जो नेता आज कांग्रेस छोड़के जा रहे हैं उनकी कुछ व्यक्ति का समझ रही हैं जंता इस बार इन्हें नकारने वाली है और जो मजबूरी जो प्रेशर राधिका खेड़ा पर जिक्र कर रहे हैं कि राधिका खेड़ा पर न जाने किस तरह का दबाव है ये तो चार जून के बाद पता चली जाएगा तो पूरे 36 गड़ में उनके खिलाफ गया है तो क्या हमारा कॉंग्रेस के उपर दबाओ था इसलिए चुनाओ हार गये क्या ये अपनी करनी को खुद ही भोगना पड़ेगा महिलाओं के साथ इनका जो दुर्वेवार है वो बहुत सामने आ रहा है दबाओ कैसा वो तो लगातार डिबेट में बैठती थी मैं भी उनके साथ डिबेट में बैठता हूँ कॉंग्रेस का पक्ष बहुत जोरदार तरीके से रखती थी परन्तु महिलाओं को बरदास्ट नहीं करती कॉंग्रेस पार्टी अगर कोई महिला बरदास्ट होगी तो खाली सोनिया जी प्रियंका जी ये पहली महिला तोड़ी है और रादिका जी ने एक फेरिस्त गिनादी महिलाओं की लगातार चाहे अर्चना गौतम की बात हो चाहे चत्रवेदी की बात हो लगातारू तो मेरा मानना है ये अपनी करनी है और इनी के सर फूटेगी अरे जब बोया पेड़ बबूल का तो फूल कहां से होए तो निश्चित रूप से मेरा मानना है कि कॉंग्रेस पार्टी ने जो अत्याचार दुराचार चार चत्तिस गड़ में एक महिला के साथ किया है और उन्हें बद्दी गालिया दिया शराप पीती है क्या पुझे कमरे में बंद कर दिया है क्या मेरा मानना इसे 36 गड़ भी बदनाम हुआ है और इसकी पूरी की पूरी अगर कोई जवाब दारी है तो कॉंग्रेस पार्टी और उसके निताओं की है उन्होंने एक और बड़ी बात कही कि राम मंदिर वो राम लला के दर्शन के लिए गई थी उनका बला भी निकाला गया है इस आइरोप को किस तरीके थे देख रहे हाँ जिस दिन से वो आयोग्दा स्री राम भगवान के दर्शन करने के लिए गई थी उस दिन से कॉंग्रेस पाटी में मानसिकता आ गई थी कि ये हिंदू संस्कृती परंपरा और भारत देश की संस्कृती में जीने वाली है इनका कांग्रेस में कोई काम नहीं है इनका जो वोट बैंक है और तुस्टिकरण की नीती है वो आधार नहीं बनता कि ये राम के दर्शन के लिए जाए और उन्होंने अपने ट्वीट में लिखा कि मा कोशल्या की धर्ती में हूँ राम के ननिहाल में हूँ तो और साप लोटने लगा कांग्रेसियों का रहे ये कैसी बात करती है राम की बात करती है कोशल्या की बात करती है तो वन्शवादी लोगोंने ताना शाही नेता को आ अर्शा कर में बैन का बाटती है तो अच्छा लगता है पर पूर्शो के हवाले कर दिआ और वो भी कमरे में बंद करके बद्दी गालिया शराब की बातें एक राजनितिक पार्टी को और कहते हैं हम सबसे पुरानी पार्टी है और हम अंग्रेजों के साथ लड़ाई लड़े हैं अरे महत्मा गांदी ने ठीक कहा था कि अब कॉंग्रेज को खतम कर देना चाहिए कॉंग्रेज में वो विचारदारा नहीं दिख रही है और ये बात करते है आजादी की लड़ाई की और एक महिला के साथ बचसलू की और महिला खोद यहाँ पर चतिसगर प्रदेश में कहे कर ये आरोप लगा रही है ये भाज़बा नहीं कह रही है केदार जी मैं रॉट हूँगा आपके पास आरपी सिंग जी आरपी सिंग जी जो बातें कहरें आप सुन पा रहे होंगे इस पर अगर आपको कोई जवाब देना है तो आप बोल सकते हैं नहीं तो मैं अपना प्रशन करूँ लगता है आरपी सिंग जी से संपर्क तूट गया है अभी आकाश आप रहे हैगा हमारे साथ ममता लांजवार हमारी सयोगी इस वक्त हमारे साथ मोज़ने ममता प्रेस कॉंफरेंस दीपक बैज ने भी की या फिर यूं कहें कि करवाई गई उनसे सवाल जब इतने सारे हो र दीपक बैज ने प्रेस कॉंफरेंस ली और उनके साथ में कॉंग्रेस अंचार विभाग प्रमुक सुशिल आनुन शुकला भी महजूत थे जिन पर रादिका खेडा ने गंबीर आरोप लगाए हैं कि यहीं तासीर के आने के बाद इस तरीके से किसी मनिला को प्रतालित किया जा रहा है देखिए राम लला के दर्शन इसमें कोई प्रतालना हो यह मिथ्या और जूटा बात एक लेंग के बात दूसरा मंता जी आप भी कॉंग्रेस भौन आती हैं हैं हमारी रादिका खेरा आ दोनों पक्ष ने अपना बात लिख के प्रदेश अध्यक जी को दिया और लड़ाई तो घर में पती पतनी माबाब भाई बहन बाब बेटे का हो जाता है इसका मतलब यह नहीं कि यह सभी चीजों को रोड मिला जाए वो व्यथित थी दुखी थी इस बात से मैं भी सहमत यह को सलया माता की धरती है इस धरती में आज भी वह बहन है कल भी भी बहन रहेंगी लेकिन लगातार जो तमाम चीजे आई इस पर मैं कुछ नहीं कह सकता यह तो लोगे के बीच की बात है हुई है नहीं हुई है यह तो दोनों पक्षकार बता पाएंगे लेकिन इस प्रकार की बाते मेरे सामने तो कभी नहीं हुए उसके बाद क्या हुआ नहीं हुआ यह तो जाज कभी से होगा मैं यह कह सकता हूं ममताजी कि रादी का बहन को कम से कम कुछ समय रुकना था अभी चुनाओ का समय सारे निता बड़े निता वेस्ट है परिवार में बिल्कुल सही है कि उनको कहा गया कि साधी का समय थोड़ा साप रुख जाओ रुख जाना चीए था उसके बाद यह चीज़े हो जानी चीए थी इसी तोर पर उनका उनका जो दुख है मैं यह नहीं कहता है कि उनके साथ जो भी हुआ गलत है लेकिन यह जो अन्य बात त्या इस बात को कहा है उनको कुछ समय रुकना चाहिए था और जाच के बाद सब दूद का दूद पानी का पानी हो जाता है हम थोड़ी ना भारती जनता पाल्टी है कि रेवन्ना मामले को दबा कर बैठे और समय में उच्छा ले रेवन्ना वाला काम कॉंग्रेस पाल्टी में नहीं होता हम आज भी कोई भी जाच के लिए मैं आपके राश्टी चनल में किसी भी प्रकार की चोटा सब्सक्राइब क्या जांच अभी भी जारी रहेगी लोगों को बचना चाहिए अभी जारी रहेगी जारी रहेगी देखिए यह तो पाल्टी आला कमान का बात है बोलना चाहिए उसे नहीं बोलने दिया गया ये भी घलत हुआ लेकिन उन्हें ये देखना चाहिए था कुछ समय रुकना चाहिए था कुछ समय चुप रहना चाहिए था पाल्टी के अनुशासन को मेंटेन करना चाहिए था जी बिलकुर राधी का खेड़ा जी भी ये आरोप लगाती रही कि उन्होंने जब भी आला कमान के पास गए उन्होंने बड़े नेताओं से फोन पर बात की तो उन्होंने उन्हें चुप रहने के लिए कहा गया तो क्यों इस तरीके से एक महिला को चुप करवाया जाता रहा किदार जी देखिए वो अंदर की बातें बाहर ना चली जाए और अंदर इतना सब कुछ भैंकर हो रहा था मैं तो तारीफ करूंगा राधी का खेड़ा जी की कि एक महिला होकर और चतिसगर प्रदेश में जो अ आती रही कभी कुछ नहीं बोला और आज ये बात सामने आई कि चुनाओ है राधीका जी आपको चुप रहना चाहिए तो क्या खाली लोगतंतर के लिए की बात ये अंदर खाने में होती है अगर कोई कारी करता छे दिन से चिला रहा है तब उसकी बात नहीं सुनी जाती औ वो भी तूड जाएंगे और महिलाओं को ये बात मालूम चल जाएगी कि कॉंग्रेस महिलाओं के बारे में जो कहती है ठीक उसका विपरीत करती है अरे राजियू भवन कांग्रेस पार्टी का प्रदेश का भवन जहां अन्य नेता बड़े बड़े नेता रहते हैं वहां एक महिला को कमरे में बंद करके गालियां दी जाती है शराब की बात की जाती है ये किस ओर ले जा रही है कांग्रेस पार्टी ये देश की संस्कृति के साथ खिलवाड है मैं कहता हूँ केदार जी एक सवाल और है कि रादिका खिडा ने कारोप लगाया कि पुरमुख मंतरी के सलाकार विनोद वर्मा से भी उनकी बात हुई जब उसने पूरा घटना क्रम को बताया तो विनोद वर्मा ने उन्हें कहा कि कॉडिनेट करके चलना चाहिए इसके अलावा उन्होंन क्या कॉडिनेशन होना चीए क्या कॉडिनेशन होते हैं क्या विनोद वर्मा जी ये कह रहे था उनको कि शराब अगर कोई बात करता है तो उसके साथ कॉडिनेट करें कि शराब कैसे पी जाती है कितनी पी जाती है कोई बद्दिकालिया दे रहा है तो उसका जवाब ये कॉ प्रियंका जी के लिए लड़की उन्ट सकती उनसे मुझोरी करती हो अरे भाई कहा गया कॉंग्रेस का अंत्रिक लोगतंत्र जी एक सवाल और है कि 36 गड़बे एक आरोप है कि मामला दबाने का प्रयास किया जा रहा है लेकिन आला कमान जो है राहुल गांदी प्रियंका गां देखिये मैंने कहा एजनसी दी हुई है हिसाब किताब बराबर है जहां से आ रहा है उनकी बास सुनी जा रही है जो पार्टी के लिए मेहनत कर रहा है एजनसी वाला नहीं चाहता तो उसे धकेला जा रहा है तो निश्वित रूप से कहीं न कहीं सरकार जाने के बाद मामला मुझे तो लगता है कि लेन देन पर आधारित है जो दे रहा है उसकी एजेंसी है उसकी बात सुनी जा रही है सीधा तो कह रही है राधिका जी कि भुपेज भगेल जी के इशारे पर हो रहा है तो आखिर कारवाही क्यों नहीं करती कि भुपेज झाया पुपेज जायाजा है